अब भारत से रूस की दूरी को रेल से तै किया जा सकता है जी हाँ जल्दी भारत को रूस और मद देशिया के देशों को जोड़ने वाला नया उत्तर दक्षिल परिवहन गलियारा तयार होने वाला है जिसके तैयार होने का नुमान 2017 तक लगाया जा रहा है देखिये रिपोर्ट जल्दी की भारत और रूस के बीच रेलों की आवाजाही शुरू हो जाएगी और इसी के साथ ही भारत से रूस और रूस से भारत रेल से आना जाना संभव हो जाएगा यह रेल गाड़ी रूस के सैंट पिटर्सबर्ग और फिनलंग के हल्सिंग की नगरों से चल कर भारत के मुंबई तक सफरताय करेगी इसका पहला परिक्षन आने वाले तीन-चार हफ्तों में किया जा सकता है रूस रेलवे के उपाध्यक्ष अलिकसांदर मिशारें के मुताबिक पहले इस नए रेल मार्क पर माल गाड़िया चला कर देखी जाएगी और पहली माल गाड़ी मुंबई से आगामी 7 अगस को मौसको के लिए रवाना होगी माल गाड़ी के सफल संचालन के बाद मुंबई से सैंट पिटर्सबर्ग के बीच यात्री ट्रेन की भी शुरुवात की जाएगी आई आपको बताते हैं कि इस नए रेल मार का रास्ता किन-किन देशों से होकर गुजरेगा मुंबई से ही रेल गाड़ी पाने के जहाद से इरान के बेंदेर अब्बास बंदरगाह तक पहुँचे की इसके बाद गया रेल गाड़ी इरान के रेश्ट शहर तक जाएगी चुकि अभी इरान की उतरी सीमाओं पर बसे रेश्ट और अजर बेजान के सीमावर्ती शहर अस्तारा के बीच रेल लाइन बिछाने का काम पूरा नहीं हुआ है इसलिए इस माल गाड़ी पर लदे सारे कंटेनर सडक मार्क से अस्तारा ले जाए जाएंगे जहां से इन कंटेनरों को फिर से रेल गाड़ी पर लाद दिया जाएगा और मौस को रवाना किया जाएगा इस तरह उतरी दक्षणी गलियारा नाम के इस रास्ते को पहली बार इस्तेमाल करके देखा जाएगा अजर्बेजान रेलवे जल्द से जल्द अस्तारा से इरान की सीमा तक रेल लाइन बिछाने का काम पूरा करेगी अजरबेजान रेल्वे के अधिकारियों का कहना है कि इस साल के आखरी तक 8 किलो मीटर के इस टुक्रे पर रेल लाइन बिछाने का काम पूरा हो जाएगा आईए आपको बताते हैं कि इस रास्ते पर रेल गाड़ी चलाने की पहल कैसे हुई और इसके शुरू होने के बाद व्यापार और यात्रियों को क्या क्या फाइदा मिलेगा अभी मुंबई से मौस्को तक माल पहुचाने में 40 दिन का समय लगता है इस रास्ते के बनने के बाद मुंबई से मौस्को तक पहुचने में कुल 14 दिन का समय लगेगा तब तक इरान और अजरबेजान रेल मार्क को आपस में जोडने के बारे में एक समझोता भी कर लेंगे उसके बाद इस उत्तरी दक्षणी गलियारे का बड़ी सक्रियता से इस्तिमाज शुरू कर दिया जाएगा आपको पता दे कि 12 सितंबर 2000 को रूस के सेंट पिटर्सबर्ग में रूस, एरान और भारत ने अंतराश्ट्रिय परिवहन गलियारा उत्तरी दक्षणी का निर्मान करने के बारे में एक समझोते पर हस्ताक्षर किये थे बाद में 2000 में अजरबेजान भी इस समझोते में शामिल हो गया और वह परियोजना में सहयोग करने लगा उत्री दक्षणी गलियारा परियोजना के अंतरगत रेल लाइन बिछाने का काम पूरा होने के बाद यह गलियारा अन्य विकल्पिक अंतराश्ट्रिय परिवहन मार्गों के मुकाबले बड़ा फायदेवन साबित होगा इस गलियारे की वज़ह से फारस की खाड़ी से यूरोप तक मालों की ढुलाई बहुत कम समय में और बहुत कम लागत पर होने लगेगी जिससे बड़ा आर्थिक लाब भी होगा बेशक के सर गलियारे के शुरू हो जाने से भारत को काफी आर्थिक फायदा होने की उमीद है साथी आसानी से रेल मार्क के जर्ये लोग भारत से रूस तक के सफर को तै करेंगे देखते रहे डीबी लाइव